आज का आजाद सिपाही अख़बार आपने पढ़ा क्या बढ़ते रहिए अपना लोग प्रियत्दानिक अख़बार आजाद सिपाही खोटाले में FIR के लिए ACB को आवेदन तीसरी खबर पलामों में ग्रामणों ने पुलिस टीम को बनाया बंधक मारपीट का मामला सुलजाने पहुची थी पुलिस चौथी खबर समराट गिरों का कुख्या अथमुकेशना गिरफतार पाँचवी खबर टेरल फंडिंग के आरोपी नकसली बीरवल गंजू और ट्रांसपोर्टर सुदेश केडिया को हाई कोट ने नहीं दी जमान चटी खबर लातिहार में 608 एटियम चोरी कर लाबुकों के खाते से 2 लाग खुडाया हुआ गिरफतार साथवी खबर सीम हेमंत ने राश्चपती पदक के लिए दो और पुलिस पदक के लिए 18 नामों को दी मन्जूरी आईए अब सुनते हैं खबर विस्तार से जरिया के बेलगडिया टाउंशिप में धर्मांतरन को लेकर हुआ हंगामा अब राजरितिक रंग लेने लगा है मामले में तीन अलग-अलग प्रात्मिकी दर्ज की गई है SDO की ओर से दर्ज एक प्रात्मिकी में सिंद्री विधायक इनरजीत महतो पर भी मामला दर्ज किया गया है दस नामजद और दस अग्यात आरोपी पनाये गए है वहीं दूसरी ओर प्रात्मिकी मिशनरी के दो युवकों की ओर से दर्ज की गई है जिसमें अग्यात लोगों को हंगामा करने और चर्च में तोड़ फोड का भी आरोपी बनाया गया है जबकि तीसरी प्रात्मिकी उसे जमीन के मालिक ने दर्ज कराई है जिस पर चर्च का निर्मान हो रहा है इसमें धोके से जमीन पर कबजा किये जाने का आरोप लगाया गया है भाशपा विधायक पर प्रात्मिकी दर्ज किये जाने से मामला गर्मा गया है धनबात सांसद पी एन सिंग ने कहा कि पुलिस सरकार के इशारे पर निर्दोश लोगों को फसा रही है वहीं भाशपा नित्री रागने सिंग बुधवार को बिलगडिया टाउन्शिफ पहुची और इस्थान ये लोगों से बाच्चित की उन्होंने कहा कि पुलिस से दबाव में निदोश लोगों पर केस कर रही है पहले ही ध्यान दिया होता तो ये नौबत नहीं आती विजली टैरिम घोटाले में बुधवार को एसीवी में प्रात्मिकी दर्ज कराने का आवेदन दिया गया है ये आवेदन समाजिक कारिकर्टा राजिवराय और पंकच कुमार की ओर से दिया गया है अब नज़र डालते हैं आज की तीसरी प्रमख खबर पर पलामो के चैनपूर थाना शित्र में एक गाउं के लोगों ने पुलिस की टीम को बंधक बना लिया इनका कहना था कि पुलिस एक हवलदार और उनकी पत्री की शिकायत पर एक तरफा कारवाई कर रही है मामला चैनपूर थाना शित्र के बढ़गावा पंचायत अंतरगत कुरका गाउं का है बुधवार को जब अनिता देवी पती राजराम सिंग की शिकायत पर जांच करने के लिए पुलिस की टीम गाउं में पहुँची तो ग्रामेंड भढग गए और पुलिस को घेर लिया इनका कहना था कि पुलिस प्राशासन एक आदमी के शिकायत पर एक तरफा कारवाई करती है लोगों ने सड़क जाम कर प्रदर्शन किया करीब चार घंटे के बाद SDPO संदीप कुमार वहां पहुचे और लोगों को आश्वासन दिया कि मामले के निस्वक्ष जांच होगी और दोशियों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी इसके बाद लोगों ने जाम हटाया अब नज़र डालते हैं आज की चौथी प्रमक खबर पर राशी पुलिस ने उगरवादी संगठन समराट गिरो के एक सदस्य मुकेश नाग उर्फ मुकेश साहू को गरफतार किया है इस पर रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी देने का आरोप है उगरवादी सदस्य की गरफतारी राशी के लापुंग से हुई है गरफतार उगरवादी मुकेश नाग समराट गिरो का सकरिय सदस्य है बता दे कि पुलिस हत्या रंगदारी डेकाती सहित कई मामलों में इसके तलाश कर रही थी बता दे कि 2 और 7 जून को उग्रुवादी सदस्य मुकेश ने मुबाइल से पवन बारला नाम के वेक्ति से 50,000 रुपए की मांग की थी गिरफतार उग्रुवादी के खिलाफ आधा दर्जन से अधिक मामले दर्ज है बता दे कि मुकेश नाग उरुवा मुकेश साहू ने रंगडारी नहीं देने पर पूरे परिवार को जान से मानी की धमकी दी थी मुकेश साहू के खिलाफ इससे पहले भी लापुंग और कर्रा ठाने में हत्या रंगडारी और डेकैती सहित कई मामले दर्ज है अब रज़र डालते हैं आज की पांचवी प्रमक खबर पर जारकन हाई कोट ने टेरर फंडिंग के आरोपित नकसली बिर्बल गंजू और ट्रांस्पोर्टर सुदेश केडिया की जमानत याचिका को खारिश कर दिया है पुर्व में अदालत ने बहस पूरी होने पर अपना फैसला सुरक्षित रखा है बुधवार को फैसला सुनाते हुए अदालत ने इस मामले में दोनों को जमानत देने से इनकार कर दिया इस मामले की चार्च एना ये कर रही है बता दें कि टंडवा के आमरपाली एवा मगत कोल पर योजना में वसूली कई लेवी की राशी उगरवादी संगठन टीपीसी को दी जाती है इसका इस्तमाल हथियार खरिदने के लिए किया जाता है अब नज़र आते हैं आज की छठी प्रमक खबर पर लातेहार के सदर थानशित्र के टरवाड़ी पंचायद भवन में बंध पड़े टीएसपी सेंटर से करीब छे सो आठ एटियम कार्ट और उनके बासवर्ड की चोरी करने वाला मुहमद जिबरिल अंसारी उर्फ फईयास को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बुधवार को पुलिस ने रक्षक सहथाना प्रभारी अमित कुमार गुपता ने बताया कि आरोपी ने सक्तर एटियम कार्ट का प्रयोग कर लगभग दो लाख रुपे की निकासी भी की है पुलिस ने आरोपी सदर्थानश्यत्र के तरवाधी निवासी मुहमद जिबरिल अंसारी उर्फ फईयास को गिरफतार कर जेल भेज दिया है अमित कुमार गुपता ने बताया कि गुरगु गाउं के मुहमद अबास अंसारी ने अपने बैंक आउप बरोदा के अकाउंट से प्रधानमंत्री अवास योजना के 29,000 रुपे की अवैत निकासी का मामला दर्ज कराया था अनुसंधान में पता चला कि टीसपी सेंटर में रखे गए बैंक आउप बरोदा के लगभग 608 एटीयम कार्ड गायब है इन एटीयम कार्ड के बारे में बैंक आउप बरोदा से जानकारी 185 की गई इसके बाद पुलिस ने बैंक और एटीम के सिसी टीवी फुटेज के बाद आरुफी को पकड़ लिया है अब नज़र ढलते हैं आज की साथवी प्रमख खबर पर मुख्य मंत्री हमसुरे ने सुटंतरता दिवस समारो 2020 के अवसर पर राजी के पुलिस पदादिकारियों और कर्मियों को विसेश्च्ट सेवा के लिए दो राष्टपती पुलिस पदग एवं सरानिय सेवा के लिए ठारः पुलिस पदग प्रदान करने की अनुशनसा को मंजूरी दी है इन नामों का चैन स्क्रिनिंग कमेटी ने किया है के सुबेदार जगदेश चंद्रपाथ पिंगुआ और विसेश साखा के लिए हवलदार महिंदर प्रसाद के अलाबा सरानिय सेवा हेतु पुलिस पदक के लिए IPS-DIG विसेश शाखा सुदर्शन प्रसाद मंडन इंस्पेक्टर अशो कुमार राम इंस्पेक्टर हुलास पुर्ती इंस्पेक्टर देवकी सांगा दारोगा तुफैल खान अरविंद कुमार सिंग पंकज उराउं STFK राजिव रंजन, ASI राजेश कुमार, सुमराथ पांडिया, भारत राम, हवलदार बालिश्वर यादव, हवलदार प्रद्युमन गुप्ता, हवलदार सुनिल कुमार, हवलदार जितेंद्र कुमार सिंग, हवलदार सिकंदर राय, हवलदार सर्वजीत कुमार और हवल फिर अब हो रहा है आखिर कौन से विले को माना जाए यदि पहले हुआ विले कलत था तो तब तक के विधायकों ने जो वेतन और सुविधाय लिए हैं वे वापस करें यदि पहले का विले सही था तो एक ही पार्टी का आखिर दो बर विले कैसे हो सकता है अब दूसरी खबर मुख्य मंत्री हिमन सुरेन ने बिजली उपभुगताओं को सबसीडी प्रदान करने की प्रशासनिक स्विकृती के आलोक में जार्खन राज बिजली वित्रन निगम को एक हजार करोर रुपे एक मुष्ट विमुक्त करने की सहमती दे दी है बता दें कि कई श्रेणी के टैरिफ में अत्यधिक व्रिधी होने के कारण निम श्रेणी के उपभुगताओं को नियामक आयोग द्वारा निधारित विद्यो को शुल्क में सबसीडी देने का निड़ने राज सरकार ने लिया है अब तीसरी खबर देवघर में भारी मात्रा में विसफोटक बरामत किये गये हैं यह सब ही विसफोटक जमीन के अंदर गाड कर रखे गये थे इनमें भारी संखे में जिलेटिन और ग्रिनाइट शामिल है पलिस ने विसफोटकों का जखेरा जब्द कर लिया है और मामले की जांच में उखे मंत्री को मंत्री से इस्तिफा ले लेना चाहिए अब चटी खबर भाशपा निता अरुण उराओं ने सिधो कानों के वंशज रामिश्वर मुर्मु की हत्या की चांच सिबियाई से करानी की मांग की है उन्होंने कहा कि मामली की लीपापोती की जा रही है इसे लेकर शिगर ही भाशपा का प्रतिनीधी मंडन मुर्तक के परिजनों से मिलेगा आज के आजाज सिपाही के प्राहीम बुलेटिन में बस इतना ही देश वुदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोग प्रिया दैनिक अखबार आजाज सिपाही और हाँ आप हमारे इसे योटीव चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जुड़े रहिए आजाज सिपाही के साथ धनेवाद